हेलो व्यूअर्स, unboxing India में आप सबका स्वागत है और मैं हूं आज मेरे पास मुझे डिवाइस है, ये है Realme 12 5G smartphone. जी हाँ दोस्तों, Realme 12 plus 5G smartphone की छोटा भाई Realme 12 स्मार्टफोन को इंडियन मार्केट में realme की तरफ से लॉन्च किया गया है और बहुत ही बढ़िया अच्छा फीचर्स के साथ में इंडियन मार्केट में इस बार realme की तरफ से इस बजट रेंज में Realme 12 5G smartphone को लॉन्च कर दिया है। तो आज इस वीडियो में इसी स्मार्टफोन को करेंगे Unboxing, जानेंगे इसी स्मार्टफोन के बारे में डिटेल्स में, फोन की स्पेसिफिकेशंस, प्राइस और इसी स्मार्टफोन का Unboxing करके ऑनेस्ट रिव्यू रखेंगे। तो गाइस इस वीडियो को आप अंत तक जरूर देखिएगा। चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, नीचे दिए गए बटन को क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकन को जरूर दबाना ताकि आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे और वीडियो को लाइक और शेयर अपने दोस्तों के साथ जरूर कर देना। और चलिए फिलहाल इसी Realme 12 5G smartphone को सबसे पहले अनबॉक्स करते हैं। और कुछ इस तरीके से Realme 12 5G smartphone की बॉक्स यहाँ पे हमें देखने को मिल जाता है। येलो कलर में ये बॉक्स है, बड़े अक्षर में 12 लिखा गया है, eight G B one twenty eight G B ROM variant के साथ मेरे पास ये स्मार्टफोन है Realme 12 5G चारों तरफ यहाँ पे देखने को मिल जाता है। साथ ही साथ realme का ब्रांडिंग और इसी स्मार्टफोन की यहाँ पे प्राइस भी मेंशन किया गया है जो है twenty thousand nine hundred ninety nine rupees, लेकिन इससे भी काफी कम कीमत में ये स्मार्टफोन है। क्या है एक्चुअल कीमत इसी स्मार्टफोन की जानेंगे आगे इस वीडियो में। और डिवाइस में 108 मेगापिक्सल का three X zoom portrait camera इसमें दिया गया है, 6.72 इंचेस का full H D plus sunlight display, 45 watt fast support के साथ ये स्मार्टफोन है। Five thousand milliampere battery, dual stereo speakers and device में एट जी बी रैम है, one twenty eight G B ROM है। और डिवाइस की जो मेरे पास कलर है ट्विलाइट पर्पल कलर है। इसके अलावा डिवाइस में वुडलैंड ग्रीन और एक कलर में डिवाइस मार्केट में अवेलेबल है। दो अलग अलग कलर, दो अलग अलग वेरिएंट में डिवाइस मार्केट में अवेलेबल है, six G B one twenty eight G B variant और eight G B one twenty eight G B variant. और चलिए सबसे पहले इसी स्मार्टफोन को यहाँ पे अनबॉक्स करते हैं। बॉक्स के अंदर क्या कुछ है देखते हैं। उससे पहले गाइस आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज सब्सक्राइब करें। और इसी Realme 12 5G smartphone की जो बॉक्स है इसे हमने यहाँ पे अनबॉक्स कर दिया। और जैसे ही अनबॉक्स करते हैं कुछ इस तरीके से येलो कलर में यहाँ पे एक सेक्शन मेक it real लिखा गया है। चलिए इसी सेक्शन के अंदर क्या कुछ दिया गया है चलिए देखते हैं। यहाँ पे सिम इजेक्टर का यहाँ पे सिंबल नजर आ रहा है, इसी के अंदर यहाँ पे सिम इजेक्टर है। इसके अलावा कुछ डॉक्यूमेंटेशन realme की तरफ से दिया गया है। इसके अलावा ये एक बढ़िया सा ट्रांसपेरेंट केस कवर दिया गया है। और ये रहा दोस्तों Realme 12 स्मार्टफोन, बहुत ही बढ़िया कलर के साथ में टू लाइट यहाँ पे पर्पल कलर बहुत ही खूबसूरत कलर है, दिखाऊंगा। बाकी क्या कुछ कंटेंट है बॉक्स के अंदर चले देखते हैं। यहाँ एक टाइप है टाइप सी केबल नजर आता है, इसी बॉक्स के अंदर दिया गया है। और इसी केबल के अलावा इसी बॉक्स के अंदर 45 वाट का सुपर वोक चार्जिंग सपोर्ट वाला एक अडॉप्टर दिया गया है। यहाँ पे देखिए 45 वाट का एक चार्जर इसी बॉक्स के अंदर दिया गया है। और ये रहा Realme 12 5G smartphone, बहुत ही बढ़िया लुक्स एंड डिजाइन के साथ यहाँ पे पर्पल कलर में ये स्मार्टफोन नजर आ रहा है। क्या मस्त डिजाइन दिया गया है स्मार्टफोन की बैक बॉडी की तरफ देखा जाए बहुत ही बढ़िया डिजाइन दिया गया है और कैमरा पार्ट भी मस्त तरीके से डिजाइन किया गया है।
जो कैमरा मॉड्यूल है, खूबसूरत कैमरा मॉड्यूल यहाँ पे हमें देखने को मिल रहा है। इसी स्मार्टफोन की बैक बॉडी में ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप दिया गया है, साथ में एलईडी फ्लैश और realme का प्यारा सा ब्रांडिंग भी इसी स्मार्टफोन की बैक बॉडी में दिया गया है। तो डिवाइस की जो फर्स्ट लुक फर्स्ट इंप्रेशन है ना, बहुत ही बढ़िया है, काफी मस्त है। आपको इसी स्मार्टफोन के फर्स्ट लुक फर्स्ट इंप्रेशन कैसा लग रहा है नीचे कमेंट सेक्शन पे जरूर बताइएगा। अगर अच्छा लगा तो प्लीज इस वीडियो के लिए एक लाइक जरूर कर दीजिए। और इसी स्मार्टफोन की जो बैक बॉडी है खूबसूरत डिजाइन के साथ यहाँ पे नजर आ रहा है। देखिए कैमरा पार्ट मस्त तरीके से ब्लैक कैमरा पार्ट यहाँ पे नजर आ रहा है। साथ ही साथ यहाँ पे एक लाइनर भी खींचा गया है, जिसकी वजह से ये डिवाइस देखने में काफी ज्यादा अट्रैक्टिव लग रहा है। और डिवाइस के दोनों ही कलर काफ़ी मस्त है और मुझे तो खास करके यहाँ पे पर्पल कलर में ये डिवाइस बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव लगा। और इसी स्मार्टफोन की जो वेट है 188 ग्राम फोन की वेट रखा गया है और जो थिकनेस है 7.7 mm थिकनेस इसी स्मार्टफोन की है। और इस डिवाइस की जो बैक बॉडी है पॉलीकार बॉडी यानी plastic back body and plastic frame के साथ ये स्मार्टफोन है। और इस डिवाइस के चलिए बाकी फिजिकल ओवरव्यू देख लेते हैं। बॉक्सी डिजाइन के साथ ये स्मार्टफोन है। डिवाइस के लेफ्ट हैंड साइड में volume up and down button, power button, इसके साथ में फिंगरप्रिंट स्कैनर यानी साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट स्कैनर है। नीचे speaker grill, type C port, microphone and three point five M M audio jack भी दिया गया है। डिवाइस के ऊपर की तरफ यहाँ पे noise cancellation microphone, again speaker grill यानी डुअल स्टीरियो स्पीकर के साथ ये स्मार्टफोन है। और डिवाइस के लेफ्ट हैंड साइड में कुछ भी नहीं है, नीट एंड क्लीन है। और चलिए अब बात कर लेते हैं इसी स्मार्टफोन के बाकी फीचर्स के ऊपर, क्या कुछ डिवाइस में दिया गया है। डिवाइस के आखिर में इसी स्मार्टफोन की प्राइस बताऊंगा और प्राइस रेंज के हिसाब से इसी स्मार्टफोन की ऑनेस्ट रिव्यू रखेंगे। और यहाँ पे देखिए हमने Realme 12 5G smartphone को ऑन कर दिया है, डिवाइस ऑन हो चुका है और कुछ इस तरीके से इसी स्मार्टफोन की डिस्प्ले यहाँ पे नजर आ रहा है। पंच होल कैमरे के साथ में I P S L C D इसी स्मार्टफोन में दिया गया है। 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ में खूबसूरत कलरफुल यहाँ पे डिस्प्ले देखिए नजर आ रहा है। 6.72 इंचेस का इसी स्मार्टफोन की डिस्प्ले है। फुल एच डी प्लस रेजोल्यूशन के साथ में इसी स्मार्टफोन की डिस्प्ले दिया गया है। Thousand eighteen to two thousand four hundred का पिक्सल है, थ्री नाइनटी टू पीपीआई रखा गया है। जो पीपीआई डेंसिटी है 392 रखा गया है। तो देखा जाए एक बेहद अच्छा क्वालिटी का डिस्प्ले है, 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट मिल रहा है, स्मूथ एक्सपीरियंस मिलेगा और काफी बढ़िया एक्सपीरियंस इस स्मार्टफोन के डिस्प्ले में होगा। और चलिए फिलहाल बात कर लेते हैं इसी स्मार्टफोन की परफॉर्मेंस के ऊपर। इसी स्मार्टफोन में एट जीबी रैम है और साथ में one twenty eight G B ROM दिया गया है। और डिवाइस में जो यहाँ पे एडिशनल रैम है वो भी इसी स्मार्टफोन में एट जीबी दिया गया है, यानी eight G B plus eight G B इसी स्मार्टफोन में रैम है और one twenty eight G B ROM इसी स्मार्टफोन में दिया गया है। और डिवाइस में जो चिपसेट दिया गया है प्रोसेसर, वो भी काफी कमाल के यहाँ पे चिपसेट दिया गया है मीडियाटेक की तरफ से। मीडियाटेक डायमेंसिटी 6100 प्लस एक बढ़िया चिपसेट इसी स्मार्टफोन में दिया गया है। Six N M base two point two gigahertz clock speed के साथ में यह ऑक्टा कोर प्रोसेसर इसी स्मार्टफोन में दिया गया है। और डिवाइस में एंड्रॉइड 14 दिया गया है, realme UI latest यहाँ पे 5.0 मिलता है। तो ओवरऑल कहीं ना कहीं ये जो स्मार्टफोन होगा बहुत ही फास्ट रहेगा, क्योंकि मीडियाटेक डायमेंसिटी 6100 जो प्लस चिपसेट इसी स्मार्टफोन में दिया गया है काफी तगड़ा, काफी सुपर फास्ट चिपसेट अगर बजट रेंज के हिसाब से देखा जाए। और डिवाइस के अबाउट सेक्शन पे मेंशन किया गया है एट जीबी के साथ में eight GB RAM, one twenty eight GB ROM, MediaTek Dimensity six thousand one hundred plus chipset Android device में लेटेस्ट 14 है और realme UI यहाँ पे लेटेस्ट 5.0 दिया गया है। जीपीयू के ऊपर बात करूँ तो माली G fifty seven M C two G P U भी इसी स्मार्टफोन में दिया गया है। तो परफॉर्मेंस के मामले में, गेमिंग एंड स्पीड के मामले में डिवाइस काफ़ी बढ़िया रहेगा। फ्री फायर, बिग मी जैसे गेम के लिए ये स्मार्टफोन काफ़ी फास्ट होगा। नॉर्मल यूसेज के लिए ऑब्वियसली डिवाइस काफ़ी अच्छा होगा। इसके अलावा हैवी गेमिंग के लिए या फिर हैवी यूसेज के लिए इस्तेमाल करना चाहते हो तो बड़ी ही आराम से इस स्मार्टफोन को आप यूज़ कर पाओगे। और इसी डिवाइस की अगर बात करें बैटरी परफॉर्मेंस के ऊपर तो डिवाइस में 5000 मिली एम्पियर का बैटरी दिया गया है, फुल डे बैकअप आराम से दे देगा और साथ में 45 वाट का सुपर वूक चार्जिंग सपोर्ट दिया गया है, 45 वाट का, यानी आप अपने डिवाइस को 30 मिनट में वन टू फिफ्टी परसेंट तक आराम से चार्ज कर पाओगे, ओनली आधा घंटा लगेगा। और इसी स्मार्टफोन की ओवरऑल जो यहाँ पे परफॉर्मेंस है हमने देखा, बैटरी परफॉर्मेंस में भी डिवाइस बढ़िया है। इसके अलावा यहाँ पे चिपसेट यानी प्रोसेसर में भी काफ़ी ये डिवाइस अच्छा है। इसके अलावा इसी स्मार्टफोन की जो सिक्योरिटी है इसमें फिंगरप्रिंट स्कैनर दिया गया है, फेस अनलॉक का भी ऑप्शन अवेलेबल है। जो डिवाइस में फिंगरप्रिंट स्कैनर दिया गया है, साइड माउंट फिंगरप्रिंट स्कैनर दिया गया है पावर बटन के साथ में। इसके अलावा face unlock and pin pattern का आप इस्तेमाल कर सकते हो। चलिए यहाँ पे फिंगरप्रिंट स्कैनर जो है इसे सेट करते हैं और देखते हैं किस तरीके से यह काम करता है, स्लो होगा या फास्ट होगा। देखिए जैसे टच करता हूँ तुरंत डिवाइस अनलॉक हो जाता है। तो फिंगरप्रिंट स्कैनर काफ़ी फास्ट है एंड एक्यूरेट है। और इसके अलावा इसी स्मार्टफोन की कैमरा स्पेसिफिकेशंस के ऊपर बात करूँ तो डिवाइस के बैक बॉडी में डुअल रियर कैमरा सेटअप दिया गया है और जो प्राइमरी कैमरा इसी स्मार्टफोन में दिया गया है 108 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा इसी स्मार्टफोन में दिया गया है। और बैक बॉडी में ऐसा लग रहा है कि तीन कैमरा है। मैंने पहले यहाँ पे आप लोगों के साथ शेयर किया है कि इसी स्मार्टफोन की बैक बॉडी में ट्रिपल रियर कैमरा है, लेकिन इसी स्मार्टफोन की बैक बॉडी में डुअल रियर कैमरा सेटअप दिया गया है, याद रखिएगा। 108 प्लस 2 मेगापिक्सल का डुअल रियर कैमरा है, प्राइमरी कैमरा 108 मेगापिक्सल अपर्चर f1.8 के साथ में दिया गया है। और जो दूसरा कैमरा दिया गया है 2 मेगापिक्सल डेप्थ सेंसर के लिए। और डिवाइस में 8 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा दिया गया है अपर्चर f2.0 के साथ में। जी हाँ, कुछ तस्वीरें यहाँ पे आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ, बहुत ही मस्त यहाँ पे क्वालिटी नजर आ रहा है। और रियर कैमरे के साथ भी काफ़ी सारा यहाँ पे मैंने फोटोज क्लिक किया है जो काफ़ी बढ़िया है, बहुत ही अच्छा खासा यहाँ पे कैमरा रिजल्ट है इसी स्मार्टफोन की। और मैंने काफ़ी सारा यहाँ पे फोटोज क्लिक किया है। लिटरली इसी स्मार्टफोन जो कैमरा रिजल्ट है, आउटपुट है, मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद आया है। अगर बजट रेंज के हिसाब से देखा जाए तो बढ़िया कैमरा रिजल्ट वाला एक स्मार्टफोन है। और अब चलिए बात कर लेते हैं इसी स्मार्टफोन की प्राइस के बारे में। हमने यहाँ पे देखा है डिवाइस लुक्स डिज़ाइन के मामले में बहुत ही बढ़िया है, काफ़ी तगड़ा लुक्स के साथ ये स्मार्टफोन है। इसके अलावा डिवाइस की जो डिस्प्ले है वो भी काफ़ी मस्त क्वालिटी का यहाँ पे डिस्प्ले प्रोवाइड कर दिया गया है। पंच होल कैमरे के साथ में I P S L C D का यहाँ पे उपयोग किया गया है। सिक्स पॉइंट सेवन टू इंचेस का फुल एच डी प्लस रेजोल्यूशन है। डिवाइस में मीडियाटेक की तरफ से चिपसेट दिया गया है, MediaTek Dimensity six thousand one hundred plus एक फाइव जी चिपसेट है। और इसी स्मार्टफोन में hundred and eight plus two megapixel का डुअल रियर कैमरा और एट मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा है। डिवाइस में साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट स्कैनर दिया गया है, five thousand milli ampere battery, forty five watt का super VOOC charging support and super VOOC charger इसी बॉक्स के अंदर दिया गया है। और डिवाइस की जो इंडियन मार्केट में प्राइस रखा गया है eight G B one twenty eight G B और वेरिएंट का वो है seventeen thousand nine hundred eighty nine rupees, यानी ऑलमोस्ट एटीन थाउजेंड का ये स्मार्टफोन है। और डिवाइस की जो six G B one twenty eight G B variant है उसका प्राइस है sixteen thousand nine hundred eighty nine rupees, यानी ऑलमोस्ट सेवनटीन थाउजेंड। लेकिन फिलहाल इसमें 2000 का डिस्काउंट है six G B one twenty eight G B variant में, जिसका प्राइस पड़ता है फिफ्टीन थाउज़ेंड। तो प्राइस रेंज के हिसाब से, स्पेसिफिकेशंस के हिसाब से मुझे एक बढ़िया डिवाइस लगा। Realme 11 स्मार्टफोन के अपग्रेड वर्जन 12 को इंडियन मार्केट में लॉन्च कर दिया है। डिवाइस की ओवरऑल परफॉर्मेंस कहीं ना कहीं अच्छा है प्राइस रेंज के हिसाब से देखा जाए तो। तो प्राइस रेंज के हिसाब से, स्पेसिफिकेशंस के हिसाब से अगर वन लाइन रिव्यू करूँ तो one of the best budget smartphone है Realme 12। आप अपने प्राइस रेंज के हिसाब से इस स्मार्टफोन को ले सकते हो, आपके लिए अच्छा खासा डिवाइस होगा। तो ये तो दोस्तों Realme 12 5G स्मार्टफोन की Unboxing और इसी स्मार्टफोन के बारे में आपको ये डिवाइस Realme 12 5G स्मार्टफोन कैसा लगा नीचे कमेंट सेक्शन पे जरूर बताइए। इसी Realme 12 5G स्मार्टफोन को लेकर कोई भी सवाल, कोई भी सुझाव हो नीचे कमेंट करना ना भूलिए। तो ये तो दोस्तों आज के वीडियो में, उम्मीद है आप सबको ये वीडियो जरूर पसंद आएगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया नीचे दिए गए व्हाइट बटन को क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को जरूर शेयर कीजिएगा। तब तक के लिए बाय, टेक केयर एंड जय हिंद।